आप पर जाकर मुझे फॉलो कर लो वाफर मैपसे बाते करतो हो आप पर आप जो भी वी तोपिक मुझे इस पर मैं आपको वीडियोस भी देते रहें, सो वीडियो को like, comment, share करना मत बहु की ज़ादे ज़्यादे चाथ है, वीडियो को like, comment, share करना मुझे motivation मतलब आपके लिए, वीडियो बनाने के लिए, तो let's start our topic, difference between flocculated suspension and defrocculated मतलब और non-frocculated suspension सबसे बहुले दिफ्रेंस ते पार्टिकल फॉर्म फॉर्म लूज ऐग्रिगेशन एंड फॉर्म नेट्वक लैव्ट स्ट्क्चर मतलब यह आप पर क्या होता है और बोच कर अगरते नेट उबर क्लेग स्टक्चर फॉर्म करते हैं सेडिमेंटेशन का रैट जो होता है बूध हई उसका बहुत ज़ादा है दिफ्रोकलेटर सप्neTT में आब बात करेंगे तर रे टो सेडिमेंटेशन इजो कमें सेडिमेंट फॉर्म और बहुत जल्दी कर बात करें बहुत स्लोली सोङ 1 तेरी से सेडिमेंटेशन चाहिता है होता है नीचे जाकर सब बैट जाते हैं तो शेक करने के बाद बहुत जीली उसको रीडिस्पर्स होती है और यहाँ पर बात करें तो सेडिमेंट इस डिफिकल्ट टू रीडिस्पर्स अटल्लब भी Σेडिमेंटेशन जो होता है तो दिफिकल्ट होता है रिटिसपर्स करने के लिए तो फिफ्थ डिफरेंस क्या है सेडिमेंट इज लूज हली स्लीप और शॉजली वर्ण पार्ड कख्लो पाल्टट्र भी होते वहां पर हुजसструкल हएं सिर्ट्रष लुसीर ॒स्लेंском होता है very closely black होने के बाद वो hard cake मतलब बहुत पैक वहाँ पर हो जाता है नीची 6th super nut liquid is clear होता है super nut liquid clear होता है यहाँ पर super nut liquid is not clear मतलब clear नहीं होता है 7th the floccule sticks to the sides of bottle मतलब जोगी floccule होते bottle को stick हो जाते sides से और defluculator suspension में the floccules do not stick to the side of bottle मतलब side bottle के side में वो stick नहीं हो जाते एड़ ते suspension is not pleasing in appearance मतलब वो appearance के लिए बहुत pleasing नहीं होता और यहाँ पर बात करेंगे तो suspension is pleasing nature मतलब बहुत pleasing होता है appearance के लिए और दिखने के लिए चोक्लेटर सस्पेसिंग अगर एक्जामपल देखके तो बिस्मत कार्बोनेट मिक्चर और डीफोक्लेटर सस्पेसिंग का है एक्जामपल प्रेसिपिटेट चॉक मिक्चर एक्जामपल पी अच्छ से किया कर आप करते नहीं और उसमें से क्या होता है एक प्लेटर बहुत इज़ी कम हो जाता है आपका और एक्जामपल लिखती तो आपका इंप्रेशन अच्छे हो जाते है और आपको अच्छे से जादा से जादा माख्या होते है झाल से जादा है